दोस्तो हिंदी फिल्म के सुपर इस्टार अभिनेता जितेंद्र जिन्होंने हिंदी फिल्म में एक से बढ़कर एक सुपर हिट फिल्म दी है हलाकि आज उन्हीं के पारे में इस वीडियो में जानने वाले हैं दोस्तो इससे पहले आप से थुरा रिक्वेश्ट है कि हमारे चैनल पे न्यूँ है तो नीचे लाल बटन को दवा के चैनल को सस्क्राइब जरूर कर देना और वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेर कमेंट करके अपना राय हमें जरूर बताना तो चलिए दोस्तो वीडियो को बीना जेर किये करते हैं श्टाइग दोस्तो सबसे पहले बात करते हैं फिल्म फर्ज की दोस्तो फिल्म फर्ज साल 1967 में आय था ये फिल्म साल 1967 में आय था जिनमें जितेंद्र और बवीता लीड रोल में नजर आई थी हलाकि ये फिलिम 56 साल पुराने है जब कि ये फिलिम दर्सक अभी भी देखना काफिर पसंद करती है दोस्तो नमबर टू बात करते हैं फिलिम हम जोली की ये फिलिम साल 1970 में आये था जिन में जितेंद्र और लीना चंद्रवाकर लीड रोल में नजर आई थी दोस्तो नमबर टी जीने किरा दोस्तो ये फिलिम साल 1979 में आये था जिन में जितेंद्र तनूजा संजीब कुमार लीड रोल में नजर आये था इसे फिल्म से जितेंद्र को जेंपिंग जेक के नाम से जानने लगा दोस्तो अब बात करते हैं फिल्म कारवा की जिन में जितेंद्र और आसा पारेख लीड रोल में नजर आई थी हलाकि ये फिल्म साल 1971 में आया था और ये आते ही दर्सक को इतना पसंद आया कि हर फिल्म में आसा पारेख और जितेंद्र की मांग थी हलाकि अब बात करते हैं फिल्म परचे फिल्म परचे 1972 में आया था जिन में जितेंद्र और जया भादरी लीड रोल में नजर आया था दोस्तो अब बात करते हैं फिल्म खुस्बूग की ये फिल्म सबसे सूपर हिट सावित हुई थी हलाकि ये फिल्म साल 1975 में आया था जिनमें जितेंद्र और हेमा मालने लीड रोल में नजर आया था दोस्तो अब बात करते हैं फिल्म किनारा के ये फिल्म साल 1977 में आया था जिनमें जितेंद्र और हेमा मालने ही नजर आया थी हलाकि इसी फिल्म से दोनों की अफैर के खबरे चर्चा में आ गई दोस्तो अब बात करते हैं फिल्म आसा की ये फिल्म आसा 1980 में आया था जिनमें जितेंद्र रीना राय और रामेश वरी मुखे भूंका में नजर आयी थी हलाकि आप बात करते हैं प्रीतम साल 1977 में आया था जिनमें जितेंद्र, नीटु सिंहा, राकेश रोशन, आसा संदीव इनमें और भी अभिनेतरी नजर आई थी हलाकि आप बात करते हैं जुदाई की हलाकि जुदाई साल 1980 में आया था जिनमें जितेंद्र और रेखा नजर आई थी हलाकि रेखा और जितेंद्र की प्यार यहीं से अस्टाइब बता